छुट्टी का दिन है, अपने लिए समय मिलता है, वो मी टाइम जिसका इंतज़ार हम पूरे हफ्ते कर रहे होते हैं ना, वो हमें sunday को मिलता है। और एक और बात अच्छी है sunday के दिन की कि हमें अपने भीतर टटोलने का मौका मिलता है, अपने अंदर एक्सप्लोर करने का मौका मिलता है कि आने वाला हफ्ता हमारा अच्छा रहेगा। तो एक बात मैं आज आपसे पूछना चाहती हूँ, क्या आपका कभी अपमान किया है किसी ने? तो आज की कहानी अपमान पर है। अगर आपका अपमान किसी ने किया है तो आप कैसे जवाब देते हैं? क्या आप चुप रहते हैं, अपमान सहते रहते हैं, या फिर आप आगे बढ़ जाते हैं, जगह छोड़ देते हैं, इग्नोर कर देते हैं, या फिर आप प्लानिंग करते हैं कि अब मैं दोगुनी रफ्तार से इस अपमान का बदला लूँगा या लूँगी? क्या करते हैं आप? आपकी, आपका ऑब्जेक्टिव क्या होता है जब आपको कोई इंसल्ट मिलती है तो? या आप चुपचाप आगे बढ़ जाते हैं, इग्नोर करते हैं और अपने आप पर मेहनत करते रहते हैं? ठीक है, इस रील के अंत में आप कमेंट कीजिएगा और बताइएगा कि आप क्या करते हैं, अपमान को टैकल कैसे करते हैं। इसी पर एक कहानी मैं आज आपको बताने जा रही हूँ। कहानी है, एक गांव में, एक गांव से दरअसल एक सनातन धर्मी एक ब्राह्मण गुजर रहा था। तो उसकी वेशभूषा ऐसी थी कि गांव वाले उसका मजाक उड़ाने लगे उसे देखकर। जो स्थानीय निवासी थे आ, वो मजाक उड़ाने लगे, अरे तुमने कैसे कपड़े पहने हैं, उसका उपहास करने लगे और उसको, उसको, उसके साथ भद्दा मजाक भी करने लगे। लेकिन वो चुप रहे, वो ब्राह्मण वो चुप रहे, वो व्यक्ति आगे बढ़ता गया। उन्हीं गांव वालों में से एक व्यक्ति ऐसा था जिसे अच्छा नहीं लग रहा था कि वो किसी ब्राह्मण का मजाक बना रहे हैं। तो उस व्यक्ति ने उस ब्राह्मण को अलग ले जाकर पूछा कि इतना मजाक बना रहे हैं, तुम कुछ भी नहीं कह रहे। आ, इतने बीच में उस ब्राह्मण ने पहले आ, उन, उन लोगों को कहा कि क्या मैं, आपकी अगर बात ख़त्म हो गई हो तो क्या मैं आगे बढ़ जाऊं? तब उस व्यक्ति ने पूछा, उन गांव वालों में से एक भीड़ का हिस्सा था, उसने पूछा कि इतना मजाक बनाने के बाद भी आप कुछ नहीं कह रहे, आपको जवाब देना चाहिए कम से कम। तब उस ब्राह्मण ने कहा कि मैं वही करता हूँ जो मैंने अपने पुराने गांव में किया था। अब इस व्यक्ति के लिए ये क्यूरियोसिटी थी कि आपने अपने पुराने गांव में क्या किया था। तो इस ब्राह्मण ने कहा, इस व्यक्ति ने कहा कि मैं जब पुराने गांव में सेटल हो रहा था तो मैं लोगों को जानता नहीं था। कुछ लोग मेरे पास आए इतने सारे फल मिठाइयाँ लेकर और कहा कि ये आपके लिए भेंट है। मैंने उनसे कहा कि मेरा ना पेट भरा हुआ है और मैं ये आपकी भेंट स्वीकार नहीं कर पाऊँगा, ये आपके गिफ्ट्स स्वीकार नहीं कर पाऊँगा। आप, मैंने उन गिफ्ट्स को लौटा दिया, वापस कर दिया। शायद यही बात अपमान के साथ भी है। जो आपको अपशब्द कहता है या जो आपकी इंसल्ट करता है, चाहे जानबूझ के करे या अनजाने में करे, वो अगर उसका आपको जवाब, वो इंसल्ट आपको नहीं लेनी चाहिए। यानी ये आप पे निर्भर करता है कि आप उस अपमान को लेते हैं या नहीं लेते हैं।
अगर आपको अपशब्द मिलते हैं तो आप उसको वैसे ही उन पर लौटा दीजिए, जो आपको अपशब्द कह रहा है उन पर लौटा दीजिए। उस व्यक्ति ने, उस ब्राह्मण व्यक्ति ने आ, उस गांव वाले से कहा कि मैं यही करता हूँ, आपको आपका अपमान तब तक कोई नहीं कर सकता जब तक आप अपमान लेते नहीं हैं। अगर आप नहीं लेंगे उन अपशब्दों को तो कोई किसी में हिम्मत नहीं है आपका अपमान करने की, आपको आपकी इंसल्ट करने की। तो इसलिए ध्यान रखिए, वो कहते हैं ना कि भक्ति सर्वस्त्र सर्वदा, आपके भीतर वो वो इतनी आग होनी चाहिए कि आपको किसी का अपमान सहने की आवश्यकता ही ना पड़े। आप आगे बढ़ जाइए, इग्नोर करिए और जो सीख मिल गई है, जो सबक मिल गया है वो मिल गया है। जो अपमान कर रहा है ये उसकी प्रॉब्लम है कि वो अपमान कर रहा है। पॉइंट यही है जो वो कहना चाहता था ब्राह्मण व्यक्ति। उसके बाद वो आगे बढ़ गया, लेकिन उस गांव वाले को बहुत बड़ा सबक मिला कि अगर आपका अपमान होता है तो आपका जवाब आप पर निर्भर करता है, क्योंकि ये किसी में हिम्मत नहीं है। अगर अपमान आप नहीं लेंगे तो कोई आप अपना आपका अपमान नहीं कर पाएगा, आपको कोई फ़र्क ही नहीं पड़ेगा अगर आप नहीं लेते हैं। तो सीधा जैसे आप स्वीकृति नहीं है आपकी, आप उस भेंट को वापस लौटा दीजिए। अगर कोई अपमान की भेंट दे रहा है आपको, आप वैसे ही उसको वापस लौटा दीजिए। जो अपशब्द कह रहा है उसको वापस लौटा दीजिए, लेने से इनकार कर दीजिए। देखिए फिर आप हैप्पीनेस फील करेंगे, आप खुश रहेंगे। आपका दिन शुभ हो।